नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ सूरज अग्रवाल। आप देख रहे हैं आपका प्यारा YouTube channel Gardening Is My Passion का हिंदी वर्जन। दोस्तों, मैं अशोक ट्री के बारे में बता रहा हूँ। अशोक का पेड़, ये आप इसका साइंटिफिक है Saraca asoka। ये फैबेसी फैमिली का प्लांट है और आपको सीता मैया को जब लंकापति राजा रावण ने रखा था लंका में, तो इस तरह का जो पेड़ है अशोका का पेड़, बहुत लोग मुझे पूछते हैं अशोका पेड़ कैसे दिखता है। इसका जो तना है ये इस टाइप का होता है और ये काफ़ी मोटा है। इसके पत्ते आप पहचान लीजिए, ये पत्ते जो है लीची के पत्ते के जैसे दिखते हैं, लेकिन थोड़े पतले होते हैं और थोड़े बड़े होते हैं। और नए पत्ते जो आते हैं ये थोड़े वायलेट कलर के पत्ते आते हैं। और आपको पूरा पौधे की पहचान दिखाता हूँ। ये नीचे से देखिए छोटी छोटी कलियाँ आ रही है, इसमें से फूल खिलेंगे। फूल जो देखने लगते हैं रुक्मिणी के जैसे फूल होते हैं, उस तरह के इक्सोरा के फूल के जैसे फूल होते हैं और गुच्छे में आते हैं। ये देखिए एक एक जो है जॉइंट में जो है यहाँ पर फूल आते हैं। ये नज़दीक से देखिए पीले टाइप के पहले कलर होते हैं, उसके बाद इसको ऑरेंज कलर में कन्वर्ट होकर लाल में कन्वर्ट हो जाता है। और इसके सीम की जैसे फली बनती है, काफ़ी हार्ड फली, वो भी मैं आपको दिखाऊंगा फल कैसा बनता है। और ये वाटिका जो है, ये अशोक वाटिका श्रीलंका में थी, वो भी आपको दिखाऊंगा कहाँ पर ये वाटिका है, वो भी परिचय दिखाऊंगा आपको। और जो हम लोग जो अशोका कहते हैं वो फॉल्स अशोका है, उसके साथ इसका अंतर भी ये मैं दिखाता हूँ। ये देखिए फूल नज़दीक से मैं दिखाता हूँ, इस तरह से गुच्छे में फूल आते हैं और बहुत सारी फलियाँ बनती है। और फलियाँ में जो बीज होती है उस बीज से आप आसानी से इसके पौधे को लगा सकते हैं। ये जो फल है इस तरह का देखिए, इस तरह का फल होता है। इसको तोड़ने से अंदर से फ्लैट बीज निकलते हैं, इस तरह के देखिए यहाँ से लगे रहते हैं बीज। गिरने से मिट्टी में बहुत आसानी से उग जाते हैं। और इसके पेड़ देखिए करीब 25 से 30 फुट हाइट है और ये पौधा तना काफ़ी मोटा होता है। ये मार्च अप्रैल में इसमें फूल आता है और मई जून में इसके जो फल जो बन जाते हैं वो पक्के, उसमें से बीज से आप बना सकते हैं। ये पत्ते देखिए, नए पत्ते पर्पल कलर के पत्ते होते हैं, बहुत शानदार पत्ते होते हैं। ये देखिए बहुत ही खूबसूरत और फल भी बहुत खूबसूरत। इसके जो हर एक पत्ते हैं, फल है, इसकी जो छाल है सारी पूरे औषधीय गुण से भरपूर है। ऊपर मैं चढ़ के दिखाता हूँ, पहले मैं दिखा देता हूँ कुछ आपको सीन्स। जो सीता मैया जब बैठी थी इसमें, ये हनुमान जी पैर के ऊपर से भगवान राम की अंगूठी डाले थे नीचे से, तब सीता मैया को दिखाया तो उन्हें विश्वास दिलाया था कि भगवान राम के दूत हैं वो। तब सीता मैया इसी पेड़ के नीचे, अशोक पेड़ के नीचे बैठी थी। और अशोक का नाम होता है, मतलब होता है जिसमें शोक नहीं हो, यानी कि सीता मैया इस पेड़ के नीचे बैठी थी ताकि सीता मैया का शोक दूर हो जाए और वो इसलिए इसमें बैठी। तो इसका फूल देखिए क्या गुच्छों में है, बहुत बंच में फूल आते हैं, बहुत सारे फलियाँ बनती है। और ये हमारे इतिहास में, रामायण में इसका बहुत ज़्यादा उल्लेख है अशोक ट्री का। और कहते हैं कि जहाँ पर ये पेड़ लगा रहता है कोई मंदिर में या कहीं पर, वहाँ पर से शोक दूर हो जाते हैं, यानी कि दुख कष्ट एकदम बिल्कुल दूर हो जाते हैं। तो हमारे कॉलेज के प्रांगण में ये पेड़ लगा हुआ है, एक हमने लगाया है। आप आसानी से नर्सरी में जाके अशोक का पेड़, ये पहचान भी बता देता हूँ, इसका फूल देख के आप पहचान जाएँगे किस तरह के फूल होता है। और इसका जो फली है, फल भी देख लीजिए, पत्ते देख लीजिए, तना देख लीजिए, ताकि आपको एग्जैक्ट पता चल जाए कि आपको प्योर जो अशोका की ट्री है वो कैसी होनी चाहिए। कुछ जो फॉल्स अशोका की ट्री है जिसको हम ईपिन ट्री बोलते हैं, वो भी मैं आपको दिखाऊंगा कि कैसे आप लोगों को कंफ्यूज करके अशोका ट्री कहते हैं, उसको फॉल्स अशोका कहते हैं। इसके फलियाँ देखिए इस तरह का, अभी मार्च महीने में इस तरह की फलियाँ आती है। ये करीब जो पर्पल कलर की एक फलियाँ होती है, बाद में ये ग्रीनिश हो जाएगी, उसके बाद ये ब्राउनिश होके ये सूख जाएगी, उसके बाद इसमें से फ्लैट बीज निकलेंगे। बीज से आप आसानी से इस पौधे की प्रोपागेट कर सकते हैं। अगर आप चाहे एयर लेयरिंग करना यानी कि गुटी कलम लगाना, तो गुटी कलम लगा के आप आसानी से इसमें से बीज निकाल सकते हैं। इसके बीज जो मैं तोड़ के भी आपको दिखाऊंगा कि इस तरह की जो है तोड़ने के बाद कैसे दिखती है। इसके बीज जो है फ्लैट बीज होते हैं और बहुत सारे एक एक फलिया में आठ दस बीज होते हैं और आसानी से आप इसे लगा सकते हैं। ये देखिए मैं फलिया दिखाता हूँ आपको ताकि आपको पता चल जाए कि जेन्युइन अशोका ट्री जो अब श्रीलंका में है वो भी कहाँ पर है, वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। श्रीलंका में जो है पोजीशन है वो भी मैं दिखाऊंगा। श्रीलंका में हकगला बॉटनिकल गार्डन में ये पेड़, ये वाटिका है और ये आप जाएंगे श्रीलंका तो यहाँ पर सीता अलैया नाम है, या फिर जो है सिटी जो है वो नुआरा एलिया सिटी है, उसके पास, उस शहर के पास ये सीता की ये वाटिका है, अशोक वाटिका। तो आप ये देख लीजिए। आपको पेड़ों की पहचान के लिए मैं आपको दिखाया कि प्योर जो अशोका ट्री है यही है जो सीता मैया जिस पेड़ के नीचे थी जब रामायण में जब अपहरण किया गया लंकाधिपति रावण के द्वारा, तब तो उन्होंने यहाँ पर इस पेड़ के नीचे रखा था और सीता के टाइम इसी के इसमें इस पेड़ के नीचे ही ज़्यादातर बीता था। तो आपको मैं दिखा देता हूँ इस पेड़ की हर एक पहचान। इसके फूल जो है उसमें पूरा बहुत सारे औषधीय गुण से भरपूर है, फूल और इसके फल दोनों। तो आप इसको औषधीय गुण के रूप से भी आपको इसका प्रयोग कर सकते हैं और ऐतिहासिक गुण में या फिर हम रामायण के हिसाब से भी आप लगा सकते हैं। वैसे भी नाम अशोक है, यानी कि जहाँ पर ये पेड़ होता है वहाँ पर शोक का कोई जगह नहीं रहती, यानी कि दुख कष्ट वहाँ से दूर हो जाते हैं। इसलिए हमने हमारे कॉलेज में भी प्रांगण में एक इस तरह का पौधा लगा रखा है। आपका कहीं पर भी एवेन्यू ट्री के हिसाब से ये बहुत शानदार होता है और इसके फलियाँ जो है बहुत हार्ड होती है। तो मैं आपको फल को जो तोड़ के भी दिखाता हूँ, उसका से बीज निकालने के लिए कितनी मुश्किल होती है। और ये जो अशोक की के जो जगह है ये सीतालैया, ये सीतालैया का मंदिर दिखाता हूँ। ये श्रीलंका में ये मंदिर है जहाँ पर श्रीलंका जाने से आप देख सकते हैं। ये जो सिटी है, ये जो शहर है, ये इसका नाम है नुआरा एलिया। ये नुआरा एलिया के जगह पर ये आपको मिलेगा और ये हकगला बॉटनिकल गार्डन में यह है। ये फूल मैं आपको नज़दीक से दिखाता हूँ। और ये जो मंदिर बना है ये हकगला बॉटनिकल गार्डन के अंदर बना है, जहाँ पर सीता जी बैठी थी कहता है, तो वो भी मैं दिखाता हूँ। इसको तोड़ के मैं फली को तोड़ के दिखाता हूँ इसका बीज कैसे होते हैं। ये बहुत हार्ड होती है। ये देखिए मेरे लिए तोड़ा नहीं जा रहा दोनों साइड से, और बहुत, हालांकि ये सूख जाने के बाद आसानी से खुल जाते हैं दोनों साइड, लेकिन ये बहुत बहुत हार्ड है, तो थोड़ी मेहनत करनी पड़ेगी, इसको तोड़ने की कोशिश करनी पड़ेगी ताकि मैं आपको बीज दिखा सकूँ। फ्लैट जो बीज है, कांजू के जैसे थोड़ा सा या फिर पान के पत्ते के जैसे थोड़ी सी बीज होती है, वो भी मैं आपको दिखाता हूँ नज़दीक से तोड़ के किस तरह के बीज होती है, ताकि आपको पहचान में आ जाए कि बीज किस टाइप का है। इस तरह से देखिए ये तोड़ लिया इसमें हमने, और ये जो बीज, ये देखिए बीज, ये बीज है, और ये थोड़े सूखने के बाद आप देखिए इतनी मोटी परत है उसके अंदर, ये करीब आपको छः सात बीज आपको मिल जाएंगे इसमें से। और ये दो महीने में ये बिल्कुल फल पक के सूख जाएगा, तो उसके बाद आप लगा सकते हैं। ये जो पेड़ है इसको कहते हैं पोलियल्थिया लॉन्गिफोलिया, इसको फॉल्स Ashoka tree भी कहते हैं, इसको हिमालयन सीडर भी कहते हैं। ये लोग लोग गलती से लगाते हैं। ये एनोनेसी फैमिली का प्लांट है, बिल्कुल अलग है। इसके जो पत्ते हैं ये देखिए अनडुलेटेड पत्ते हैं, कार्ड पत्ते हैं, और इसके जो डिज़ाइन है ये बहुत शानदार है, लेकिन ये अशोका नहीं है। अशोका का नाम से लोग बेचते हैं, तो आपको मैंने बता दिया कि कौन से अशोका है कौन से अशोका नहीं। इसका फल भी अलग है, इसके बिल्कुल बीज भी बिल्कुल अलग है, लेकिन ये एबोनी ट्री के हिसाब से ये लगाया जाता है। ये भी बहुत शानदार ट्री है, देवदार भी कहते हैं इसको कहीं कहीं पर, तो देवदार के ट्री के हिसाब से भी ये जाना जाता है, लेकिन ये अशोका नहीं है, ये फॉल्स अशोका है। आपको जो जेन्युइन अशोका है ये मैंने आपको दिखाया है कि आपको नज़दीक से भी दिखाता हूँ। ये हमारे पास कॉलेज में ये भी है, बहुत सारे देवदार जिसको हम हिमालयन सीडर कहते हैं, ये भी पेड़ है बहुत सारे। इसके डिफरेंट डिजाइन करके आप लगा सकते हैं। इसके पत्ते भी देखिए, कच्चे जो हरे पत्ते होते हैं इस तरह के होते हैं, लाइट ग्रीन कलर के। हमारे जो वो जो नए पत्ते निकलते हैं वो पर्पल कलर के निकलते हैं। और इसके जो है पत्ते के किनारा देखिए ये अनडुलेटेड है, थोड़े से कार्व्ड है, और उनके जो पत्ते होते हैं फ्लैट होते हैं और चौड़े पत्ते होते हैं। इसके पत्ते थोड़े कम चौड़े होते हैं। तो ये भी डिफरेंस आपको पता चल जाएगा कि फॉल्स जो अशोका के ट्री के नाम से बाज़ार में बिकता है वो ये नहीं है और ये अलग है। तो अब मैं फिर एक बार आपको दिखा देता हूँ मंदिर का किनारे में, और ये इस तरह का ये नज़ारा है। तो उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया, पसंद आया तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल में नया है तो सब्सक्राइब करें, ये ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि लोगों को दिखाई दे कि Ashoka tree कैसे दे। बहुत बहुत धन्यवाद।